आपको वेट करना पड़ेगा। जो देखिए फाइनली वेलकम स्क्रीन आ चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर एक न्यू विंडो भी आ चुका है, जो देखिए welcome to XAMPP setup wizard. Then उसके बाद यहाँ बटन में क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए ये है xampp का control panel, नहीं तो आप बोल सकते हैं xampp का dashboard, तो दोनों में आप कोई भी बोल सकते हैं। जो देखिए ये है xampp का dashboard. तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए फर्स्ट शो करी है, जो देखिए 8.2.4 हाइफन जीरो वर्जन हम ये xampp प्रॉपर्ली ओपन हो पा रही है कि नहीं। अगर ओपन नहीं होगा तो error आ जाएगा, तो error आ जाए तो मान के चलिए xampp प्रॉपर्ली इंस्टॉलेशन नहीं हुआ है। अगर ये वेबसाइट अगर आप ओपन हो जा रही है तो मान के चलिए xampp प्रॉपर्ली इंस्टॉलेशन हो चुका है आपके सिस्टम में। तो देखिए यहाँ पर आपको ये कमांड अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड है sudo space slash opt slash lamp slash full stop slash uninstall. Then उसके बाद आप जस्ट कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपका थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। देन वेलकम बैक फ्रेंड्स, तो मैं बहुत दिन के बाद आप लोग के लिए फिर से ubuntu का ट्यूटोरियल लेकर आ चुका हूँ। सो आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, सो प्लीज इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिए। अगर आप एंड तक नहीं देखेंगे तो प्रॉब्लम आ सकती है। सो आज का जो हम लोग टॉपिक देखेंगे ubuntu सिस्टम में हम लोग कैसे xampp को इंस्टॉलेशन करते हैं, तो मैं आज आप लोग के लिए डिटेल्स में शेयर करूंगी। तो यहाँ पर मैं ubuntu का latest version यूज कर रहा हूँ। तो चलिए हम लोग कैसे xampp को इंस्टॉलेशन करते हैं देखते हैं स्टेप बाय स्टेप। इससे पहले अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो इससे क्या होगा, मैं जब भी नया वीडियो दूंगी तो पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। तो चलिए हम लोग कैसे xampp को इंस्टॉलेशन करते हैं ubuntu सिस्टम में स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए ये है xampp की official website, तो मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक देने के लिए। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए apache friends dot O R G, जो देखिए ये है xampp की official website. देन उसके बाद अगर आप xampp के बारे में यहाँ से रीड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप रीड भी कर पाएंगे। देन उसके बाद हम लोग xampp को डाउनलोड कैसे करेंगे, तो देखिए अगर आप पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए यहाँ पर विंडोज के लिए भी यहाँ पर अवेलेबल है, लिनक्स के लिए भी अवेलेबल है एंड यहाँ पर मैक ओएस के लिए भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो फिलहाल हम लोग विंडोज एंड मैक्स को यहाँ पर स्किप करते हैं, तो फोकस करते हैं लिनक्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पर लिनक्स का सेटअप अवेलेबल है जो देखिए 8.2.4 वर्जन। तो देखिए अगर आप इसमें क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिकली सेटअप डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप यहाँ से डाउनलोड करना नहीं चाहते हैं तो आप लोग के लिए और भी एक मेथड शेयर कर देता हूँ। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए डाउनलोड, तो देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन है जो देखिए click here for other version, जस्ट इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने और भी एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। जो देखिए सेम टू सेम वर्जन भी यहाँ पर भी अवेलेबल है। जो देखिए यहाँ पर विंडोज के लिए भी अवेलेबल है, लिनक्स के लिए भी अवेलेबल है एंड मैक ओएस के लिए भी यहाँ पर अवेलेबल है। तो फिलहाल हम लोग लिनक्स में है तो लिनक्स के ऊपर ही फोकस करते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए वर्जन भी शो करी है एंड यहाँ पर चेकसम एंड यहाँ पर साइजेस शो करिए। अगर आप यहाँ पर थोड़ा सा ओल्ड वर्जन लेना चाहते हैं तो इसके लिए आप 8.0.28 वर्जन को चूज कर सकते हैं। अगर आप थोड़ा सा latest version को इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो 8.1.17 वर्जन को चूज कर सकते हैं। अगर आप latest version है जो देखिए ये है 8.2.4 वर्जन, जो देखिए ये डाउनलोड यहाँ पर है एंड इसका जो साइज है 151 MB। सो आई होप आप लोग को डाउनलोड करने में कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो जस्ट यहाँ पर हम लोग क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिकली एक पेज में रीडायरेक्ट कर जाएंगे। देन उसके बाद यहाँ से इजीली ये फाइल डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। जो देखिए यहाँ पर प्रोसेसिंग हो रही है, तो थोड़ा सा यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो देखिए ये इजीली डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड करने के बाद हम लोग इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। जो देखिए यहाँ पर ऑलमोस्ट डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। तो यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं। जो भी मेथड मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप भी देख पाएंगे ubuntu सिस्टम में xampp को इजीली आप रन कर पा रहे हैं। अगर आप सोच रहे होंगे जो xampp को कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे विंडोज 10 विंडोज 11 सिस्टम में, तो मैं इसके ऊपर पहले से ही ट्यूटोरियल क्रिएट किया हूँ। आई थिंक आप लोग ने देखा होगा, अगर नहीं देखा होगा तो आप प्लीज चैनल में जाके विजिट कर लीजिए, तो आपको इजीली मिल जाएगा। जो देखिए ऑलमोस्ट यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। तो देखिए मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए यहाँ पर xampp का latest version ही हम लोग ने डाउनलोड किया है। अगर आप ओल्ड वर्जन को चूज करना चाहते हैं तो चूज कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। तो चलिए हम लोग मूव करते हैं इंस्टॉलेशन प्रोसेस। तो देखिए यहाँ से मैं एक न्यू terminal को ओपन कर लिया हूँ। देन उसके बाद मैं आप लोग के लिए वर्जन चेक करके दिखाई देता हूँ। तो देखिए मैं कौन सा वर्जन यूज कर रहा हूँ, ubuntu का। जो देखिए वर्जन चेक करने के लिए जो कमांड है, जो देखिए ये है totally command L S B underscore release space hyphen A. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ubuntu 22.04 LTS version में के सिस्टम में Internet connectivity होना चाहिए। अगर आपके पास प्रॉपर Internet connectivity नहीं होगा तो error आ जाएगा। तो चलिए फर्स्ट कमांड यहाँ पर हम लोग अप्लाई करते हैं। जो देखिए फर्स्ट कमांड क्या है, जो देखिए sudo apt space update, जो देखिए ये है टोटली फर्स्ट कमांड। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आपके सिस्टम का जो भी पासवर्ड है यहाँ पर आप प्रोवाइड कर दीजिए। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। जो देखिए apt अपग्रेड होना स्टार्ट हो चुका है। ये डिपेंडिंग करती है आपके Internet के स्पीड के ऊपर। अगर आपके Internet का स्पीड बहुत ही फास्ट है तो ज़्यादा टाइमिंग नहीं लेगा, अगर स्लो है तो टाइमिंग लग सकती है। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो जरूर फॉलो कर लीजिए। तो वहां पर भी मैं बहुत सारा इंफॉर्मेशन एंड वीडियो शेयर करता हूं। तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी।
देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए apt अपडेट टोटली कंप्लीट हो चुका है, कोई भी error नहीं आया है। देन उसके बाद मैं terminal को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद सेकंड कमेंट क्या है, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। जो देखिए सेकंड कमेंट है sudo apt space upgrade, जो देखिए ये है सेकंड कमेंट। तो देखिए सॉरी अपग्रेड, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर apt upgrade होगा तो ये टोटली कंप्लीट हो जाएगा। जो देखिए कंप्लीट हो चुका है। देन उसके बाद मैं terminal को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। तो देखिए ये file आपको कहाँ पर मिलेगा, ये file डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर आपको मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग मूव करते हैं डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर। तो चलिए यहाँ से मैं डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर मूव करता हूँ। तो देखिए हम लोग डाउनलोड्स फोल्डर के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग देखेंगे कैसे आपके डाउनलोड्स फोल्डर में तो बहुत सारा कुछ हो सकती है, file हो सकती है, फोल्डर हो सकती है, इमेजेस हो सकती है, वीडियोस हो सकती है। तो हम लोग देखेंगे कैसे, इसके लिए जो कमांड है जो देखिए L S, just for L S command को आपको अप्लाई करना पड़ेगा। जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए यह है टोटल सेटअप। अगर आप इस सेटअप को डायरेक्टली रन कर देंगे तो आपके प्रॉब्लम आ सकती है। तो इसके लिए आपको यहाँ पर परमिशन को चेंजेस करना पड़ेगा। परमिशन को कैसे चेंजेस करेंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूं। तो देखिए आपको परमिशन को चेंजेस करना पड़ेगा। देखिए ये है टोटली कॉमन, जो देखिए L S space hyphen A L, then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर देंगे तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये है परमिशन। जो देखिए इस परमिशन को हम लोग चेंजेस करेंगे। जो देखिए यहाँ पर minus R W minus R W minus R, then उसके बाद माइनस माइनस यहाँ पर आपके सामने शो कर रही है। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। तो इसको हम लोग चेंजेस करेंगे। चेंजेस करने के लिए आपको एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कौन सा कमांड है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं कि यहाँ पर आपको एक कमांड अप्लाई करना पड़ेगा, जो देखिए sudo space C H M O D space plus X, then उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये जो टोटल सेटअप नेम था इसको आप टोटली यहाँ से कॉपी कर लीजिए, नहीं तो आप लिख भी सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। तो देखिए टोटल कमांड क्या हुआ है, जो देखिए sudo C H M O D plus X, then उसके बाद सेटअप नेम, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही आप देख पाएंगे जो देखिए इसका परमिशन टोटली चेंजेस हो चुका है। तो देखिए इसके लिए भी आपको एक कमेंट अप्लाई करना पड़ेगा। जो देखिए थोड़ी देर पहले हम लोग ने जो कमेंट अप्लाई किए थे, जो देखिए L S space hyphen A L, जो देखिए ये है टोटली कमेंट। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए दोनों में डिफरेंस यहाँ पर आपके सामने शो कर रही है। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। जब भी आप xampp को इंस्टॉलेशन करेंगे ubuntu सिस्टम में तब आप उसको सेटअप को परमिशन को चेंजेस करना पड़ेगा। परमिशन को कैसे चेंजेस करेंगे तो इसके लिए जस्ट फॉर एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। जो देखिए इससे पहले जो था minus R W minus R W minus R hyphen hyphen, तो देखिए इसके बाद यहाँ पर आपके सामने दिखाई दे रही है जो देखिए टोटली चेंजेस हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर हम लोग इंस्टॉलेशन कैसे करेंगे xampp को, तो इसके लिए आपको एक छोटा सा कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड क्या है, जो देखिए sudo space full stop slash, then उसके बाद ये जो टोटल सेटअप नेम है इसको यहाँ से आप टोटली कॉपी कर लीजिए, नहीं तो आप लिख भी सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। तो देखिए ये है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही आपको दिखाई देगा थोड़ा सा यहाँ पर टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो देखिए फाइनली वेलकम स्क्रीन आ चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर एक न्यू विंडो भी आ चुका है जो देखिए welcome to XAMPP setup wizard. Then उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है बैक फॉरवर्ड एंड कैंसिल। तो यहाँ पर हम लोग फॉरवर्ड में क्लिक करेंगे। फॉरवर्ड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है सिलेक्ट कंपोनेंट। तो देखिए यहाँ पर XAMPP core files and XAMPP developer files दोनों में जहाँ है इसको हम लोग रखते हैं, इसको हम लोग कोई भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे। देन उसके बाद मैं फॉरवर्ड में क्लिक करता हूँ। फॉरवर्ड में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए इंस्टॉलेशन डायरेक्टरी, जो देखिए XAMPP will be install to slash O P T slash lem, जो देखिए ये है xampp का जो यहाँ पर फाइल डायरेक्टरी है, जो देखिए इसमें आपको मिल जाएगा। अगर आप सर्च करेंगे तो slash O P T slash lem यहाँ पर आपको xampp का ऑल इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। देन उसके बाद हम लोग फॉरवर्ड में क्लिक करते हैं। फॉरवर्ड में क्लिक करने के बाद फिर से आपको फॉरवर्ड में क्लिक करना पड़ेगा। फॉरवर्ड में क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए इंस्टॉलेशन होना स्टार्ट हो चुका है। तो देखिए इंस्टॉलेशन होने में थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, मिनिमम 10 टू 15 मिनट्स। तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो भी मेथड मैं शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप भी देख पाएंगे आपके सिस्टम में xampp प्रॉपर्ली इंस्टॉलेशन हो चुका है ubuntu सिस्टम में। जो देखिए xampp को इंस्टॉलेशन करने में बहुत सारा मेथड है, तो देखिए ये है सबसे बेस्ट मेथड। तो मैं कॉम्प्लिकेट मेथड आप लोग के लिए शेयर कर सकता हूँ, बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है जब आप इसको इंस्टॉलेशन करेंगे आपके सिस्टम में। तो इसके लिए मैं कॉम्प्लिकेट मेथड शेयर नहीं कर रहा हूँ, तो मैं सिंपल सा मेथड शेयर कर रहा हूँ। आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। एंड दोस्तों आप लोग कौन सा टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल चाहते हैं वो भी प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं कोशिश करूंगी आने वाले दिन में उस टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल देने के लिए। सो आई थिंक आप लोग को क्लियर हो चुका होगा xampp को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं Step by step Ubuntu system में। सो आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से एक फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज है। अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए। तो वहां पर भी मैं बहुत सारा इंफॉर्मेशन एंड वीडियोस शेयर करता हूं, तो मैं इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी। तो देखिए यहाँ पर इंस्टॉलेशन हो रही है, तो तब तक मैं काम करता हूँ इस ट्यूटोरियल को थोड़ा सा पॉज कर लेता हूँ। ये ट्यूटोरियल कंप्लीट हो जाने के बाद बाकी सारा जो भी प्रोसेस है उस प्रोसेस का हम लोग स्टेप बाय स्टेप कंटिन्यू करेंगे। फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए xampp का जो भी सेटअप था यहाँ पर प्रॉपर्ली इंस्टॉलेशन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए एक छोटा सा बॉक्स है जो देखिए लॉन्च xampp, जो देखिए यहाँ पर चेक मार्क है। अगर आप इस चेक मार्क को रहना देना चाहते हैं तो ठीक है, अगर आप इसको चेक मार्क को अनचेक करना चाहते हैं तो अनचेक भी कर सकते हैं, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा। तो जो भी है तो मैं इसको ही रखता हूँ। देन उसके बाद मैं फिनिश बटन में क्लिक करता हूँ। फिनिश बटन में क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए ये है xampp का control panel, नहीं तो आप बोल सकते हैं xampp का dashboard, तो दोनों में आप कोई भी बोल सकते हैं। जो देखिए ये है xampp का dashboard. तो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए फर्स्ट शो करी है जो देखिए 8.2.4-0 वर्जन हम लोग ने इंस्टॉलेशन किया है जो latest version है। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ टैब दिखाई दे रही है, तो देखिए एंड यहाँ पर कुछ यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो चलिए मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो देखिए ये है वेलकम टैब, वेलकम टैब में आपको ये मिल जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपको दिखाई दे रही है मैनेज सर्वर, जो देखिए मैनेज सर्वर में आ-, अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने जो देखिए तीनों ऑप्शन शो करी है। जो देखिए एक ऑप्शन है जो देखिए माई एसक्यूएल डेटाबेस एंड यहाँ पर सेकंड ऑप्शन है प्रो एफ टी पी डी, देन उसके बाद यहाँ पर एपाचे वेब सर्वर। जो देखिए यहाँ पर आपके सामने जो देखिए स्टेटस भी शो करी है। स्टेटस में आपको ओनली एपाचे वेब सर्वर ही यहाँ पर रनिंग चल रही है एंड यहाँ पर माई एसक्यूएल सर्वर एंड यहाँ पर प्रो एफ टी पी डी ये स्टॉप है। तो इसको हम लोग कैसे रन करेंगे, तो देखिए रन करने के लिए यहाँ पर आपको माई एसक्यूएल डेटाबेस में आप सिलेक्ट करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रही है start, stop, restart and configure का भी यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। तो फिलहाल हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करना चाहते हैं माई एसक्यूएल डेटाबेस को, तो इसके लिए आप स्टार्ट बटन में क्लिक करिए। थोड़ा सा यहाँ पर आपको टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। जो देखिए स्टार्ट होने के बाद ही यहाँ पर जो देखिए यहाँ पर येलो कलर का यहाँ पर एक साइन था, ये ग्रीन हो चुका है। सेम टू सेम यहाँ पर प्रो एफ टी पी डी को भी हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो इसके लिए आप स्टार्ट बटन में क्लिक करिए। स्टार्ट बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर इजीली ये रन हो जाएगा सब कुछ, कोई भी एरर आना नहीं चाहिए। जो देखिए अगर आप इसको कॉन्फ़िगरेशन करना चाहते हैं माई एसक्यूएल डेटाबेस को, तो इसके लिए यहाँ पर कॉन्फ़िग का ऑप्शन है। जस्ट यहाँ पर आप कॉन्फ़िग बटन में क्लिक करिएगा तो यहाँ पर आपके सामने जो देखिए पोर्ट नंबर दिखाई दे रही है एंड यहाँ पर लॉग भी ऑप्शन अवेलेबल है एंड कॉन्फ़िग फाइल भी यहाँ पर अवेलेबल है।
देन उसके बाद यहाँ पर भी एपाचे वेब सर्वर में भी आप कॉन्फ़िगरेशन कर पाएंगे। जो देखिए कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए पोर्ट नंबर यहाँ पर मेंशन है एंड अदर्स इंफॉर्मेशन यहाँ पर अवेलेबल है। अगर आप चेंजेस करना चाहते हैं तो चेंजेस भी कर पाएंगे, नहीं तो बाय डिफॉल्ट जो भी है तो मैं उसको रखता हूँ, यहाँ पर कोई भी चेंजेस नहीं कर रहा हूँ। अगर आप एक एक करके स्टार्ट करना नहीं चाहते हैं तो एक बार में सब कुछ स्टार्ट हो जाएगा, तो ऐसा भी ऑप्शन अवेलेबल है। तो इसके लिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए स्टार्ट ऑल का ऑप्शन है and stop all and restart all का भी यहाँ पर ऑप्शन है। अगर मैं यहाँ पर स्टॉप ऑल में क्लिक कर दूंगी तो यहाँ पर जो तीनों सर्वर रनिंग चल रही है ये डायरेक्टली ऑफ हो जाएगा। अगर आप एक बार में ही तीनों सर्वर को स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए स्टार्ट ऑल में क्लिक करिए। अगर आप रिस्टार्ट करना चाहते हैं तो तीनों को एक साथ में तो रिस्टार्ट ऑल में क्लिक करिए। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंडिंग होगा, आप एक एक करके रन करना चाहते हैं नहीं तो एक साथ सब कुछ रन करना चाहते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपके पास यहाँ पर एप्लीकेशन लॉग बोल के यहाँ पर एक टैब दिखाई दे रही है। जस्ट इसके में आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लॉग फाइल आपके सामने आ जाएगा। तो देखिए ये है xampp का dashboard, नहीं तो आप बोल सकते हैं control panel. देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए go to application, open application folder, visit Apache friends and get started का यहाँ पर ऑप्शन अवेलेबल है। देन उसके बाद यहाँ पर तो xampp इंस्टॉलेशन हो चुका है, xampp प्रॉपरली रन हो पा रही है कि नहीं हम लोग कैसे देखेंगे, तो इसके लिए भी आपको एक मेथड को अप्लाई करना पड़ेगा। तो कौन सा मेथड है तो चलिए हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए आपको ब्राउजर को ओपन करना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग यहाँ से ब्राउजर को ओपन कर लिया है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक एड्रेस बार में यहाँ पर एक मेंशन करना पड़ेगा एक वेबसाइट। तो कौन सा वेबसाइट है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। देखिए यहाँ पर आपको ये टाइप करना पड़ेगा जो देखिए H T T P S double colon double slash local host slash dashboard. जब भी आप इसको टाइप करेंगे तो आपके सामने जो देखिए एक वार्निंग का मैसेज आ जाएगा। जो देखिए आप इसको यहाँ पर दोनों ऑप्शन दिखाई दे रही है, जो देखिए go back recommended and second option है जो देखिए एडवांस। तो यहाँ पर आपको एडवांस ऑप्शन में क्लिक करना पड़ेगा। एडवांस ऑप्शन में क्लिक करने के बाद पेज को थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिए। स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए accept the risk and continue option है, तो जस्ट इसमें आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो देखिए xampp का ये है dashboard. जब भी आप xampp को इंस्टॉलेशन करेंगे विंडोज सिस्टम में, नहीं तो लिनक्स में, नहीं तो मैक में, आप इसको एक बार जरूर ट्राई करके देखिए xampp प्रॉपर्ली ओपन हो पा रही है कि नहीं। अगर ओपन नहीं होगा तो एरर आ जाएगा, तो एरर आ जाए तो मान के चलिए xampp प्रॉपर्ली इंस्टॉलेशन नहीं हुआ है। अगर ये वेबसाइट अगर आप ओपन हो जा रही है तो मान के चलिए xampp प्रॉपर्ली इंस्टॉलेशन हो चुका है आपके सिस्टम में। तो देखिए ये है xampp का dashboard. देन उसके बाद इसी तरह अगर आप P H P my admin को भी ओपन करना चाहते हैं तो इसके लिए यहाँ पर आपको सेम टू सेम यहाँ पर एड्रेस बार में थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा। तो चलिए P H P my admin जो देखिए आपको यहाँ पर टाइप करना पड़ेगा, जो देखिए P H P my admin, then उसके बाद स्लैश, देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने P H P my admin open हो चुका है। देन उसके बाद अगर आप यहाँ से कोई भी डेटाबेस को क्रिएट करना चाहते हैं तो डेटाबेस भी क्रिएट कर पाएंगे। जो देखिए जो हम लोग माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस में हम लोग करते हैं सेम टू सेम यहाँ पर भी आप डेटाबेस क्रिएट कर पाएंगे। नहीं तो आपके सामने और भी एक ऑप्शन है, तो चलिए मैं आप लोग के लिए वो भी शेयर कर देता हूँ। तो इसके लिए आप यहाँ पर आपको H T T P then उसके बाद यहाँ पर आपको कोलन देना पड़ेगा, देन उसके बाद डबल स्लैश, देन उसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा जो देखो one twenty seven dot zero dot zero dot one, जो देखिए ये है एड्रेस। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद XAMPP का ही dashboard ओपन हो जाएगा। आप ऐसे करके भी आप ओपन कर पाएंगे XAMPP का dashboard. जो देखिए मैंने आप लोग के लिए टोटल तीनों ऑप्शन शेयर कर दिया है। जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को अप्लाई कर पाएंगे। जो देखिए जब भी आप इंस्टॉलेशन करेंगे तो आप इसको एक बार जरूर चेक करिए। तो मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर तो प्रॉपरली XAMPP ओपन हो चुका है, कोई भी तो error नहीं आ रही है। देन उसके बाद यहाँ पर जो भी था ये भी हम लोग ने देख लिया है, जो जो ऑप्शन यहाँ पर अवेलेबल है। मान के चलिए आपने गलती से यहाँ से इसको क्लोज कर दिया है, जो देखा are you want to close the application yes and no, तो मान के चलिए आपने येस कर दिया है। येस करने के बाद यहाँ पर जो देखिए XAMPP का जो control panel था एंड यहाँ पर dashboard था, ये टोटली क्लोज हो चुका है। देन आप कैसे इसको स्टार्ट करेंगे XAMPP को, तो अगर आप सोच रहे होंगे जो नहीं यहाँ पर तो कोई भी शॉर्टकट का ऑप्शन है, तो देखिए यहाँ पर कोई भी शॉर्टकट ऑप्शन अवेलेबल नहीं है। तो XAMPP को कैसे स्टार्ट करेंगे, तो चलिए मैं आप लोग के लिए वो भी शेयर कर देता हूँ। यहाँ पर दोनों मेथड है, जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को चूज कर सकते हैं। तो देखिए फर्स्ट मेथड मैं आप लोग के लिए शेयर कर देता हूँ। तो इसके लिए मैं terminal के थ्रू हम लोग XAMPP को स्टार्ट करेंगे एंड स्टॉप करेंगे। तो इसके लिए आपको एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो देखिए ये है totally command sudo space slash opt slash lamp slash lamp space start. Then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आपके सिस्टम का पासवर्ड यहाँ पर आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर प्रोवाइड करता हूँ। देन उसके बाद मैं एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए start Apache server, MySQL and pro FTPD यहाँ पर रन हो चुका है सक्सेसफुली। जो देखिए यहाँ पर कोई भी error नहीं आया है। अगर आप XAMPP को terminal के थ्रू स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको इसी कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। अगर आप terminal के थ्रू ओपन करना चाहते हैं तो। अगर आप सोच रहे होंगे जो नहीं मैं terminal के थ्रू XAMPP को स्टॉप करना चाहता हूँ तो ये पॉसिबल होगा? यस, ये भी पॉसिबल होगा। तो इसके लिए यहाँ पर आपको कमांड को थोड़ा सा चेंजेस करना पड़ेगा। जो देखिए sudo space slash opt slash LAMP slash LAMP space stop यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही यहाँ पर आप देख पाएंगे जो देखिए एपाचे सर्वर भी स्टॉप हो चुका है, MySQL सर्वर भी स्टॉप हो चुका है एंड यहाँ पर प्रो एफ टी पी डी भी यहाँ पर स्टॉप हो चुका है, कोई भी error नहीं आया है। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। terminal के थ्रू अगर आप ओपन करना चाहते हैं xampp को तो इसके लिए आपकी इन दोनों कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा, तभी ये रन होगा। देन उसके बाद मैं terminal को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर तो कोई भी xampp का control panel नहीं है, तो हम लोग xampp को control panel को कैसे ओपन करेंगे, तो चलिए इस बार हम लोग देख। तो देखिए इसके लिए यहाँ पर आपको एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड क्या है, जो देखिए C D space slash O P T slash LAMP, then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद हम लोग O P T slash LAMP के अंदर आ चुके हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एल एस कमांड को टाइप करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए बहुत सारा ऑप्शन शो करिए। देन उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, तो देखिए यहाँ पर तो हम लोग xampp का control panel ओपन करना चाहते हैं, तो यहाँ से control panel ओपन होगा? यस, यहाँ पर भी control panel आप ओपन कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको एक छोटा सा कमांड को रन करना पड़ेगा। कौन सा कमांड है, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो देखिए कमांड क्या है, जो देखिए sudo space full stop slash, then उसके बाद यहाँ से जो देखिए manager hyphen linux hyphen x sixty four dot run, यहाँ से आप इसको टोटली कॉपी कर लीजिए। तो चलिए मैं यहाँ से कॉपी कर लिया हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर मैं इसको पेस्ट करता हूँ। जो देखिए ये है टोटली कमांड। देन उसके बाद आप जस्ट एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने xampp का जो control panel था ये प्रॉपरली ओपन हो चुका है सक्सेसफुली, कोई भी error नहीं आया है। जो देखिए आप ऐसे करके भी आप ओपन कर सकते हैं अगर आप इसको ओपन करना चाहते हैं तो, नहीं तो यहाँ पर तो कोई भी तो शॉर्टकट आइकॉन है ही नहीं, तो हम लोग ऐसे करके हम लोग ओपन करेंगे xampp का जो control panel, तो इसके लिए बहुत ही क्रिटिकल हो सकती है आपके केस में। जो देखिए पहले C D space slash O P T LAMP में जाएंगे, देन उसके बाद एल एस करेंगे, देन उसके बाद sudo space slash a manager Linux hyphen R run करेंगे। थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जा रही है। तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, xampp का एक डेस्कटॉप शॉर्टकट आइकॉन क्रिएट कर सकते हैं, आप उससे भी डायरेक्टली रन हो जाएगा। तो आपको ऐसे करके स्टेप बाय स्टेप ओपन करना नहीं पड़ेगा। तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं जो xampp का एक डेस्कटॉप शॉर्टकट आइकॉन कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए, तो इसके लिए पहले आपको ये जो xampp अपने control panel है, इसको पहले क्लोज करना पड़ेगा। तो देखिए are you want to close, yes और नो। तो देखिए येस बटन में क्लिक करता हूँ, यहाँ पर टोटली कंप्लीट हो चुका है क्लोज। यहाँ पर हम लोग देखते हैं जो देखिए जो xampp का जो डेस्कटॉप आइकॉन कैसे क्रिएट करेंगे। तो चलिए, तो इसके लिए यहाँ पर आपको एक न्यू terminal को ओपन करना पड़ेगा। जो देखिए terminal को ओपन करेंगे कैसे, शॉर्टकट फॉर्म है जो देखिए कंट्रोल ऑल्ट टी। जो देखिए यहाँ पर आप प्रेस करेंगे कीबोर्ड से तो आपके सामने जो देखिए terminal ओपन हो चुका है सक्सेसफुली। देन उसके बाद यहाँ पर मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, आई होप आप लोग अच्छी तरह से देख पाएंगे। देन उसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा कमांड को यहाँ पर अप्लाई करना पड़ेगा। फर्स्ट कमांड क्या है, तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए ये है टोटली फर्स्ट कमांड, जो देखिए nano space desktop slash xampp dot desktop. Then उसके बाद आप जस्ट कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए G N U nano 6.2 open हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ कमांड को ऐड करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। देखिए ये है टोटली कमांड। तो देखिए अगर आप इस कमांड को नोट डाउन करना चाहते हैं तो नोट डाउन कर लीजिए, तो आपके लिए और भी बेनिफिट हो सकती है। जो देखिए यहाँ पर टोटली यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप आपको इस कमांड को रन करना पड़ेगा। देन उसके बाद इसको सेव कैसे करेंगे, सेव करने के लिए यहाँ पर आपको कंट्रोल एंड एक्स बटन को कीबोर्ड से प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद सेव मॉडिफाई बफर, तो यहाँ पर आपको वाई बटन को प्रेस करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करेंगे तो ये टोटली सेव हो जाएगा। देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखेंगे जो देखें डेस्कटॉप में जो देखें एक शॉर्टकट आइकन क्रिएट हुआ है, जो देखिए xampp का, जो देखिए कौन सा है, जो देखिए ये है, जो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए क्रॉस मार्क का भी यहाँ पर आइकॉन है, बट ये रन नहीं होगा, तो इसको आपको इनेबल करना पड़ेगा। कैसे इनेबल करेंगे तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो इसके लिए xampp डॉट डेस्कटॉप जो आइकॉन क्रिएट हुआ है डेस्कटॉप में, तो देखिए इसके ऊपर आप राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको प्रॉपर्टीज में आना पड़ेगा। प्रॉपर्टीज में आने के बाद यहाँ पर आप दिखाई दे रही है बेसिक, परमिशन ओपन विथ, तो यहाँ पर आपको परमिशन में जाना पड़ेगा। परमिशन में जाने के बाद यहाँ पर जो भी है सेम टू सेम ऐसे ही रहने दीजिए, यहाँ पर आप कोई भी छेड़छाड़ मत करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो देखिए एग्जीक्यूट, तो देखिए allow executing file as a program, तो देखिए जस्ट यहाँ पर आपको चेक मार्क में क्लिक करना पड़ेगा। चेक मार्क में क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी था टोटली कंप्लीट हो चुका है, तो जस्ट इसको आप क्लोज कर दीजिए। देन उसके बाद फिर से आप xampp डेस्कटॉप के ऊपर राइट क्लिक करिए शॉर्टकट के आइकन के ऊपर। देन उसके बाद यहाँ पर भी आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन दिखाई दे रही है। तो देखिए यहाँ से आपको एक ऑप्शन को चूज करना पड़ेगा जो देखिए अलाउ लॉन्चिंग।
देन उसके बाद ही ये प्रॉपरली एक्टिव हो चुका है। देन उसके बाद इसको हम लोग डबल क्लिक करके देखते हैं जो देखिए xampp का control panel open हो पा रही है कि नहीं। तो चलिए, तो इसके लिए जस्ट इसके ऊपर हम लोग डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आपको एक terminal ओपन हो चुका है। Terminal ओपन होने के बाद आपके सिस्टम का पासवर्ड यहाँ पर आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो चलिए यहाँ पर मैं सिस्टम का पासवर्ड प्रोवाइड करता हूँ। तो देखिए मैंने यहाँ पर पासवर्ड प्रोवाइड कर दिया है। देन उसके बाद ही यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए सक्सेसफुली यहाँ पर xampp यहाँ पर control panel ओपन हो चुका है, कोई भी error नहीं आया है। तो आप ऐसे करके भी xampp का control panel ओपन कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको xampp का एक डेस्कटॉप आइकॉन क्रिएट करना पड़ेगा। क्रिएट करने के बाद ही आप इजीली कोई भी काम कर सकते हैं। तो चलिए मैं आप लोग के लिए वो भी शेयर करके दिखाई देता हूँ। जो देखिए यहाँ पर मैंने सर्वर था, मैंने सर्वर यहाँ पर टोटली स्टॉप है, तीनों सर्वर ही। तो मैं यहाँ पर स्टार्ट ऑल में क्लिक करता हूँ। स्टार्ट ऑल में क्लिक करने के बाद एक साथ तीनों ऑन हो जाएगा। देन उसके बाद हम लोग dashboard में जाके देखते हैं वो प्रॉपरली ओपन हो पा रही है कि नहीं। तो चलिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं। जो भी मेथड मैं यहाँ पर शेयर कर रहा हूँ सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप भी देख पाएंगे इजीली xampp इंस्टॉलेशन हो चुका है ubuntu सिस्टम में। तो मैं यहाँ पर ubuntu का latest version यूज कर रहा हूँ। तो देखिए प्रॉपरली रन हो चुका है। देन उसके बाद हम लोग ब्राउजर में आते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं ब्राउजर में जाता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग जो कमांड था तो देखिए H T T P S, then उसके बाद कोलोन डबल स्लैश, देन उसके बाद यहाँ पर लोकल होस्ट, जो देखिए यहाँ पर लोकल होस्ट P H P my admin को मैं ओपन करके देखता हूँ पहले। जो देखिए successfully P H P my admin open हो चुका है। देन उसके बाद और भी एक कमांड था जो देखिए H T T P, then उसके बाद colon double slash one twenty seven dot zero dot zero dot one, जो देखिए ये है कमांड। तो देखिए ये भी प्रॉपरली ओपन हो चुका है, सक्सेसफुली वर्क करिए हम लोग का जो xampp का डेस्कटॉप शॉर्टकट आइकॉन। तो देखिए आप ऐसे करके भी देख सकते हैं। सो आई होप आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। जो देखिए देन उसके बाद अगर आप यहाँ से स्टॉप करना चाहते हैं तो यहाँ से डायरेक्टली स्टॉप हो जाएगा। जो देखिए my SQL database, pro F T P D and Apache web server. Then उसके बाद यहाँ पर जो दे-, जो देखिए शॉर्टकट आइकॉन क्रिएट हुआ है, आप कोई भी साइट में रख सकते हैं डेस्कटॉप में। तो देखिए आप इजीली हो चुका है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ है। देन उसके बाद मैं xampp का जो control panel था इसको मैं टोटली क्लोज कर देता हूँ। तो देखिए सक्सेसफुली ये भी क्लोज हो चुका है। जब हम लोग ने यहाँ पर xampp कंट्रोल के ऊपर डबल क्लिक किए थे। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक terminal का ऑप्शन आ जाएगा। terminal के में आने के बाद आपके सिस्टम का पासवर्ड प्रोवाइड करना पड़ेगा। देन उसके बाद ही xampp का control panel open होगा। अगर आप उस टाइम में पासवर्ड नहीं देंगे तो ओपन नहीं होगा। तो मैं पहले क्लियर कर देता हूँ। अगर आप सोच रहे होंगे जो नहीं इस पासवर्ड का ऑप्शन को रिमूव करना चाहता हूँ, ये पॉसिबल होगा, मैं डायरेक्टली ओपन करूंगी, xampp control panel open हो जाएगा। यस, ये भी पॉसिबल होगा। तो उसके लिए यहाँ पर आपको कुछ कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं step by step. तो देखिए यहाँ पर आपको फर्स्ट जो कमांड अप्लाई करना पड़ेगा, जो देखिए sudo v i s u d o, then उसके बाद आप एंटर बटन को प्रेस करिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद आपके सिस्टम का पासवर्ड यहाँ पर आपको प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर पासवर्ड प्रोवाइड करता हूँ। देन उसके बाद हम लोग एंटर बटन को प्रेस करता हूँ। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए G N U nano open open हो चुका है। देन उसके बाद यहाँ पर आपको एक कमांड को ऐड करना पड़ेगा। कमांड क्या है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं step by step. तो देखिए ये है टोटली कॉमन। तो देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, सबसे लास्ट में आ जाइए। लास्ट में आने के बाद इस कॉमन को आपको अप्लाई करना पड़ेगा। तो मैं पहले आप लोग के लिए क्लियर कर देता हूँ। जो देखिए फर्स्ट जो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं, जो देखिए ये है ubuntu सिस्टम का यूजर नेम। तो यहाँ पर आपको यूजर नेम प्रोवाइड करना पड़ेगा। देन उसके बाद ऑल, देन उसके बाद स्पेस, देन उसके बाद is equal to, then उसके बाद space, no password is to space slash opt lamp manager hyphen linux hyphen x sixty four dot run. Then उसके बाद इसको सेव करना पड़ेगा। सेव कैसे करेंगे? सेव करने के लिए यहाँ पर आपको कंट्रोल एंड ओ बटन को प्रेस करिए। देन उसके बाद यहाँ पर आप कंट्रोल एंड एक्स बटन को प्रेस करिए। देन उसके बाद एंटर बटन को प्रेस करिए। देन उसके बाद फिर से कंट्रोल एक्स बटन को प्रेस करेंगे तो ये टोटली सेव हो जाएगा। अगर आप इसको देखना चाहते हैं तो एक बार आप देख सकते हैं फाइनली ये सेव हुआ है कि नहीं। जो देखिए सक्सेसफुली सेव हो चुका है। देन उसके लिए इसके कंट्रोल एंड एक्स बटन को प्रेस कर दीजिए। जो देखिए सक्सेसफुली सेव हो चुका है। तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं xampp control panel को डायरेक्टली डबल क्लिक करके ये ओपन हो पा रही है कि नहीं। तो चलिए, तो इसके लिए मैं terminal को एक बार मिनिमाइज करता हूँ। देन उसके बाद यहाँ पर आप देख पा रहे हैं xampp का control panel. तो जस्ट इसके ऊपर हम लोग डबल क्लिक करते हैं। डबल क्लिक करने के बाद ही यहाँ पर आपके सामने जो देखिए कोई भी पासवर्ड का ऑप्शन नहीं आया, जो देखिए डायरेक्टली ओपन हो चुका है। आप ऐसे करके भी आप xampp का control panel को ओपन कर सकते हैं। सो देखिए मैंने आप लोग के लिए बहुत सारा मेथड दिखाई दिया है। जो भी मेथड आपके लिए अच्छा लगती है आप उस मेथड को फॉलो कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग जो देखेंगे xampp का अनइंस्टॉलेशन प्रोसेस। तो देखिए अगर आप इन फ्यूचर अनइंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो अनइंस्टॉलेशन कैसे करेंगे, तो चलिए मैं आप लोग के लिए वो दिखाई देता हूँ। तो इसके लिए xampp का जो control panel है इसको मैं क्लोज करता हूँ। क्लोज करने के बाद यहाँ से मैं एक terminal को ओपन करता हूँ। terminal को ओपन करने के बाद यहाँ पर मैं terminal को एक बार क्लियर कर लेता हूँ। आई होप आप लोग अच्छी तरह से देख पाएंगे। देन उसके बाद यहाँ पर जस्ट फॉर एक कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। कौन सा कमांड है तो चलिए इस बार हम लोग देखते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको ये कमांड अप्लाई करना पड़ेगा। कमांड है sudo space slash opt slash LAMP slash full stop slash uninstall. Then उसके बाद आप जस्ट कीबोर्ड से एंटर बटन को प्रेस कर दीजिए। एंटर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपका थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर आपके सामने जो देखिए एक छोटा सा विंडो ओपन हो चुका है, जो देखिए do you want to uninstall XAMPP and all of its modular, जो देखिए येस आई डू. तो देखिए आप इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप वाई बटन को प्रेस कर दीजिए। वाई बटन को प्रेस करने के बाद ही आपके सिस्टम से प्रॉपरली इंस्टॉलेशन हो जाएगा xampp। जो देखिए प्रॉपरली इंस्टॉलेशन हो रही है, कोई भी एरर आना नहीं चाहिए। जो भी मेथड मैंने दिखाया है सेम टू सेम मेथड को अगर आप फॉलो करेंगे तो आप भी देख पाएंगे आपके सिस्टम में xampp प्रॉपरली इंस्टॉलेशन हो चुका है एंड प्रॉपरली रन भी कर रही है। तो ये है सबसे बेस्ट मेथड। अगर मैं कॉम्प्लिकेट मेथड शेयर करूंगी तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। एंड यहाँ पर इंस्टॉलेशन के टाइम में थोड़ा सा टाइमिंग लग सकती है, मिनिमम फाइव टू सिक्स मिनट, तो यहाँ पर आपको वेट करना पड़ेगा। तो फाइनली यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जो देखिए installation is totally complete. Then उसके बाद मैं ओके बटन में क्लिक करता हूँ। देन उसके बाद आपके सिस्टम से प्रॉपरली xampp इंस्टॉलेशन हो चुका है, कोई भी एरर नहीं आया है। देन उसके बाद यहाँ पर हम लोग ने जो xampp का एक डेस्कटॉप आइकन क्रिएट किए थे, तो इसके लिए इसको हम लोग कैसे रिमूव करेंगे, तो इसके लिए आप इसके ऊपर राइट क्लिक करिए। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर मूव टू थ्रैश में आप क्लिक कर दीजिए, तो देखें ये प्रॉपरली डिलीट हो जाएगा। जो देखा आप ऐसे करके xampp को इंस्टॉलेशन कर पाएंगे ubuntu सिस्टम में, स्टेप बाय स्टेप मैंने शेयर किया है। देन उसके बाद मैं आप लोग के लिए एक ऑप्शन शेयर करना चाहता हूँ, नहीं तो बाद में जाके आपको प्रॉब्लम आ सकती है। तो देखिए जो हम लोग ने xampp के लिए जो कमांड रन किए थे, तो देखिए ये है टोटली कमांड। तो देखिए अगर आप इस कमांड को टोटली नोट डाउन करना चाहते हैं तो आप नोट डाउन कर लीजिए, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए, तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। जो देखिए मैं एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूँ, जो देखिए पहले हम लोग ने यहाँ पर apt अपडेट किए थे, देन उसके बाद अपग्रेड किए थे apt, देन उसके बाद official website से हम लोग ने xampp का सेटअप डाउनलोड किए थे। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर हम लोग परमिशन को चेंजेस किए थे। परमिशन को चेंजेस करने के बाद हम लोग ने इंस्टॉलेशन किए थे। इंस्टॉलेशन करने के बाद हम लोग प्रॉपर रन हुआ है कि नहीं, तो हम लोग ब्राउजर में गए थे। ब्राउजर में जाने के बाद यहाँ पर H T T P S local host slash dash dashboard हम लोग ओपन किए थे, नहीं तो आप H T T P one twenty seven dot zero dot zero dot one को भी आप ओपन करके देख सकते हैं, दोनों में सेम टू सेम ही आउटपुट आ जाएगा। देन उसके बाद ये है P H P my admin के लिए। देन उसके बाद अगर आप terminal के थ्रू ओपन करना चाहते हैं यहाँ पर xampp को, तो इसके लिए आपको इन दोनों कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। जो देखिए ये है टोटली कमांड, जो देखिए आप इसको स्टार्ट भी कर पाएंगे एंड स्टॉप भी कर पाएंगे। अगर आप terminal के थ्रू xampp जो control panel है आप उसको ओपन करना चाहते हैं तो आपके लिए इस कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। अगर आप xampp का डेस्कटॉप शॉर्टकट ओपन करना चाहते हैं तो क्रिएट करना चाहते हैं तो आपके लिए इस कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। देन उसके बाद यहाँ पर अगर आप डायरेक्टली xampp जो शॉर्टकट क्रिएट हुआ है जस्ट इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो आपके सामने पासवर्ड का ऑप्शन आएगा। अगर आप पासवर्ड ऑप्शन को रिमूव करना चाहते हैं तो आपके लिए इस कमांड को अप्लाई करना पड़ेगा। देन उसके बाद अगर इन फ्यूचर इंस्टॉलेशन करना चाहते हैं तो इंस्टॉलेशन के लिए ये है टोटली कमांड। तो प्लीज इस कमांड को आप नोट डाउन कर लीजिए, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए तो आपके लिए बेनिफिट हो सकती है। xampp को कैसे इंस्टॉलेशन करते हैं ubuntu सिस्टम में step by step. I hope आप लोग को क्लियर हो चुका होगा। अगर फिर भी कोई भी डाउट आ रही है, कुछ भी क्वेश्चन आ रही है, नहीं तो इंस्टॉलेशन के टाइम में एरर आ रही है, तो आप प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं आप लोग के लिए जरूर हेल्प कर दूंगी। अगर आप xampp को कैसे विंडोज 10 सिस्टम में इंस्टॉलेशन करेंगे अगर आपको नहीं पता है तो आप तो आप प्लीज चैनल में आ जाइए। चैनल में आने के बाद थोड़ा सा सर्च करिए, आपको इजीली मिल जाएगा। जो देखिए यहाँ पर प्रॉपर्ली मेंशन है, जो देखिए how to install for XAMPP Windows 10 system. अगर आप विंडोज 11 में कैसे इंस्टॉलेशन करेंगे xampp को अगर आपको नहीं पता है तो आप प्लीज इस ट्यूटोरियल को देख सकते हैं। अगर आप ubuntu का थोड़ा सा ओल्ड वर्जन यूज कर रहे हैं तो ओल्ड वर्जन में कैसे आप xampp को इंस्टॉलेशन करेंगे अगर आपको नहीं पता है तो आप प्लीज इस ट्यूटोरियल को जरूर देखिए। तो देखिए यहाँ पर टोटली मेंशन है, जो देखिए विंडोज 10, विंडोज 11 एंड ubuntu में कैसे xampp को इंस्टॉलेशन करेंगे, ए टू जेड वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल है। जस्ट यहाँ पर आपको चैनल में आकर थोड़ा सा सर्च करना पड़ेगा, नहीं तो मैं कोशिश करूंगी इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में, नहीं तो मैं आई बटन में इसका लिंक देने के लिए। अगर आप लोग ने अभी तक भी networking guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो पहले चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। जब भी आप बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो आप ऑल में जरूर क्लिक करिए। तो यहाँ पर आपको बेसिक टू एडवांस लेवल की networking tutorial and interview question answer भी मिल जाएगा। आप लोग लाइक शेयर कमेंट कुछ नहीं करते तो देखिए एक लाइक से बहुत सारा मोटिवेशन मिलती है। सो प्लीज इस वीडियो को देखने के बाद लाइक शेयर एंड कमेंट करना ना भूलिए। तो देखिए आप लोग कौन सा टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल चाहते हैं वो भी प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर दे दीजिए, तो मैं कोशिश करूंगी आने वाले दिन में उस टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल देने के लिए। सो प्लीज इस वीडियो को सब्सक्राइब करिए। आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो को देख के चले जाते हैं, सब्सक्राइब जरूर करिए तो आने वाले दिन में आप लोग के लिए बहुत सारा ट्यूटोरियल मैं आप लोग के लिए शेयर करूंगी, नेटवर्किंग रिलेटेड एंड यहाँ पर लिनक्स रिलेटेड एंड यहाँ पर cloud related A to Z मैं ट्यूटोरियल शेयर करूंगी। अगर आप सोच रहे होंगे जो विंडोज 11 के ऊपर यहाँ पर ट्यूटोरियल है कि नहीं, यस यहाँ पर भी अवेलेबल है, तो आप डायरेक्टली प्लेलिस्ट में आ जाइए। प्लेलिस्ट में आने के बाद यहाँ पर आपको दिखाई देगा जो देखिए ऑलमोस्ट यहाँ पर 63 वीडियोस यहाँ पर अवेलेबल है। यहाँ पर हिडन फीचर्स भी अवेलेबल है विंडोज 11 का, अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। एंड यहाँ पर router, switch, firewall, Linux, then उसके बाद क्लाउड एंड यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट, बहुत सारा यहाँ पर ट्यूटोरियल अवेलेबल है। अगर आप लोग देखना चाहते हैं तो यहाँ से देख सकते हैं। सो, दोस्तों आज के लिए इतना ही। सो, आने वाले दिन में हम लोग और भी एडवांस एडवांस नेटवर्किंग ट्यूटोरियल में जरूर आप लोग के लिए लेकर जाऊंगी। So please like, share and subscribe करना ना भूलिए एंड जरूर कमेंट करिए आप लोग कौन सा टॉपिक के ऊपर ट्यूटोरियल चाहते हैं। आई थिंक आप लोग जानते ही होंगे जो networking guruji नाम से फेसबुक का पेज है एंड ट्विटर का भी पेज, अगर आपने फॉलो नहीं किया होगा तो आप जरूर फॉलो कर लीजिए, तो वहां पर भी मैं बहुत सारे इंफॉर्मेशन एंड वीडियोस शेयर करता हूँ। सो दोस्तों आज के लिए इतना ही, थैंक्स फॉर वॉचिंग।